अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये बहुत ही आसानी से बन जाती है और ये बनती भी बहुत टेस्टी है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी के लिए हमें चाशनी की ज़रूरत है। चाशनी बनाने के लिए एक गिलास पानी लेंगे, तकरीबन ये 200 सौ एम एल पानी है और इसमें तीन चम्मच शक्कर डालेंगे। हमको एक या दो तार वाली चाशनी तैयार नहीं करना है, बल्कि हमको सिर्फ शक्कर को पानी में हल कर लेना है। तो देखिए शक्कर जो है वो अच्छी तरह से इसमें हल हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हमको कस्टर्ड तैयार करना है। तो कस्टर्ड बनाने के लिए आधा लीटर दूध ली हूँ मैंने और ये नॉर्मल टेम्परेचर मिल्क है और इसके अंदर तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। अच्छे से पहले कस्टर्ड पाउडर को मिक्स कर लेंगे और ये जो दूध है आपको गर्म दूध नहीं लेना है, वरना वो पूरी कस्टर्ड पाउडर डालते साथ उसकी पूरी गुठलियाँ बन जाएगी कस्टर्ड की। अब इसमें हम पाँच चम्मच शक्कर डालेंगे। शक्कर की क्वांटिटी आप आपकी मर्ज़ी के मुताबिक कम भी कर सकते हैं। और अब हम हाई फ्लेम पे ये कस्टर्ड को पकाएंगे और इसे बीच-बीच में जो है हम हिलाते भी रहेंगे चम्मच की मदद से। फिर जब ये गाढ़ा हो जाएगा तो हमको ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए, तब हम गैस को बंद कर देंगे। और इस बर्तन में आप देख सकते हैं कि मैंने जैसे टोस्ट को बराबर अरेंज की हूँ वैसे अरेंज करना है। और जो हमने चाशनी तैयार किए थे वो चाशनी उसके ऊपर पहले डाल देंगे। फिर उसके बाद जो कस्टर्ड हमने तैयार किए थे वो कस्टर्ड की जितनी क्वांटिटी थी उसमें से पूरी आधी क्वांटिटी जो है ये टोस्ट की जो फर्स्ट लेयर थी, जो पहली तह थी, उसके ऊपर डाल देंगे। फिर देखिए मैंने सेकंड लेयर जो टोस्ट की बनाई हूँ और वही प्रोसेस जो था वो पूरा रिपीट करेंगे। टोस्ट रखेंगे, उसके ऊपर चाशनी डालेंगे, फिर उसके बाद आधा बचा हुआ जो कस्टर्ड था वो डाल देंगे। तो ये पूरी दो लेयर्स तैयार हुई, ठीक है। अब इसके ऊपर जो है बारीक कटे हुए काजू, बादाम और पिस्ते डालेंगे और तीन घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे। आपको फ्रीज़र में नहीं रखना है, बल्कि फ्रिज के नीचे वाले हिस्से में रखना है। और तीन घंटे हो चुके हैं। अब इसकी पीस काटेंगे। देखिए बहुत ही अच्छा सा ये जो मीठा है ये तैयार बन के तैयार हुआ है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को आपकी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।